पहले तो मैं वसई विरार महानगर पालिका का धन्यवाद कहूँगा। कल मैंने दोपहर को जो लेटर दिया था, वो लेटर के बाद उन्होंने आज सुबह से एक्शन चालू कर दी है। कि स्टेशन जो परिसर है हमारा, वो हमेशा वहाँ पे भीड़ होती है। वो नमस्कार। सबसे पहले तो मैं वसई विरार महानगर पालिका का धन्यवाद कहूँगा। कल मैंने दोपहर को जो लेटर दिया था, वो लेटर के बाद उन्होंने आज सुबह से एक्शन चालू कर दी है नाला सोपारा में, वसई में और विरार में भी। विषय ऐसा था कि स्टेशन जो परिसर है हमारा, वो हमेशा वहाँ पे भीड़ होती है। वो भीड़ का मूल कारण है ये फेरी वाले। मैं ये नहीं कहता कि फेरी वालों को सबको हटाना चाहिए, मगर कुछ फेरी वाले जो ऐसे हैं, मुजोर फेरी वाले उन्हें मैं कहता हूँ कि वो एक नहीं दस दस गाड़ियाँ लगाते हैं और उनकी इतनी दादागिरी है जो हमारे महानगर पालिका के जो कर्मचारी है उन पे भी वो हाथ उठाते हैं। तो महानगर पालिका को हमने ये भी कहा था कि आप है ना फेरी वाले झोन बनाइए और वहाँ पे उनको ट्रांसफ़र कीजिए, क्योंकि स्टेशन जो परिसर है वो हमारे हॉस्पिटल्स या कोई इधर काम पे जाने के लिए वहाँ पे बहुत भीड़ होती है। एक तो 90 फीट रोड होता है, उसके अंदर भी आप बस पार्किंग होती है, उसके बाद में फेरी वाला बैठता है, फिर कोई भाजी जो कोई भी सामान खरीदता है वो टू व्हीलर पे आता है, वो भी अपनी गाड़ी बेशक वो रोड पे लगा देता है। तो इसकी वजह से ट्रैफिक बहुत होता है, एम्बुलेंस रुकती है, बस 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 हमारी स्कूल बसेस रुकती हैं, इसकी वजह से बहुत लोगों को तकलीफ होती है और पुलिस प्रशासन को भी इससे तकलीफ होती है। इसी की वजह से हमने कल लेटर दिया था और मैं महानगर पालिका को ये भी सूचित करना चाहता हूँ आपके माध्यम से कि हमारे वसई विरार महानगर पालिका ने तीन स्काईवॉक बनाए हैं, एक वसई में, एक विरार में, एक सोपारा में। तो ये तीनों स्काईवॉक ज़्यादा करके यूज नहीं होते हैं। अगर मेरा सुझाव उनको अच्छा लगे तो ये जो फेरी वाले हैं, जो जो गरीब होते हैं, तो उनको वहाँ पे बिठा दीजिए और उनको वो फेर स्काईवॉक भी यूज हो जाएगा। जो अभी वहाँ पे आ, आ, कि समाज के अलग घटक के लोग वहाँ पे खड़े रहते हैं, तो उससे अच्छा तो ये फेरी वाले वहाँ पे उनका धंधा हो सकता है। ये मेरा उनको सुझाव है।